वेलकम वेलकम शाम होते ही कलाकार घर पे हैं तो लाइव की लाइन लग जाती है और इतना अच्छा लगता है इतना सुहाना लगता है कि ये ये वर्चुल मेला हो जाता है शांडले इस सुने घर में मिला लगता है हम भी पागल हो जाएंगे ऐसा लगता है दिवारों से मिलकर रोना अच्छा लगता है हम भी पागल हो जाएंगे ऐसा लगता है तो यही बात है कि शांडले इस सुने घर में मेला लगता है दोस्तों एक कंसेप्ट के उपर मैं काम कर रहा हूं और अल्मोस्ट मेरा काफी इसके उपर काम हो चुका है तो मैं आपका फीड़बैक चाहूंगा इसके अंदर और मैं यह चाहूंगा कि क्या है शास्त्री संगीत और फिल्मी शास्त्रिय संगीत तो अलग है बिल्कुल उसका ज्यादा तर 90 प्रतिशत गानों में शास्त्रिय संगीत का खास लेना देना नहीं होता है क्योंकि बंधन नहीं होता है पर ये मेरे अच्छे मित्र ने सुझाव किया है कि आप बहुत negative post करते हों इसा नहीं है ड्रीम, रियालिटी, और क्रिटिक ये तीनों का महत्व होता है निउरो लिंग्विस्टिक प्रोग्रामिंग में इसका बहुत बड़ा महत्व है कि एक हमारा ड्रीम यानि American ड्रीम नहीं एक परपस होता है लाइफ के अंदर ग्राउं रियालिटी क्या है और हमारी अपनी हमारी सोसाइटी हमारी पोलिटीक्स हमारा समाज तंतर उसके लिए हम कुछ करते हैं तो उसमें कृटिक भी होता है देर इस अ रोल उफ कृटिक नट रियली So, coming to the point, थोड़ा सा पॉजिटिव हो जाएं, एफर्मेटिव हो जाएं, जैसे अडाना है, दरवारी है, जानपूरी है, ये सारे बगल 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 कमपार्टमेंट के है, So, S1, S2, S3, ऐसे है, एक तलजी का गाना है, एक दिल मुझे ऐसी, जगाले चल जहां कोई ना हो, एक दिल मुझे ऐसी, जगाले चल जहां कोई ना हो, अपना पराया, महरवाया, महरवाँ कोई ना हो, तो ये सराग की अपनी एक महत्व है, और ये सब बाजू बाजू के रागे, थोड़ा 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 अंतरे कोई उत्रांप्रधान है, कोई पूर्वांप्रधान है, थोड़ा थोड़ा फर्क है, बट येस, इन्होंने हमारा जीवन समा रहा है, और हम लोग प्रिविलेज्ड हैं कि हम इतने अच्छे युग में आये हैं, कि जहां 70s, 80s में तो आहां, एक से एक गाने आता, जैसे मदन जी के भी कुछ गाने थे, नायर साब के गाने, मतलब नायर जी मदन जी का एज फेड हो रहा था, और नए संगीत कारों का मतलब उस वक के मुकाबले, यहनी एक से गाने देते, एक तरफ नौशाद जी देते, एक तरफ शंकर देगिशन जी देते, एक तरफ लक्षी गान प्यारलाल जी की तरफ से कुछ गिफ्ट आता थ जायए देव जी और रोशन जी और बाद में राजिस रोशन जी तो यह इतना बहतरीन और रागों का, जैसे मैं, I belong to, मैं राजकोर्ट से आता हूं, मेरा ग्रेजुशन तक मैं राजकोर्ट में था, तो इतना कुछ खास होता नहीं था हमारे पास, क्योंकि इतने सारे, फि उन्होंने हमको जैसे सोही नी राग है, तो, for example, जूमती चली हवा, याद आ गया, गया, कोई बुझती बुझती आग को, फिर जला गया, कोई जूमती चली हवा, या तो, कानारे कानारे तुन्हे लाखो रास रचाए, फिर काहतों से, और किसी का प्यार ना देखा जाए, कानारे कानारे तुन्हे बोले कोई लिया, कुझ कुझ में भौरे दूले, गुन गुन बोले, आग कुझ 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 में बोले, गोया निया, या रहे तुन्हे तुन्हे एक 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 जामपल है, इतने सारे संगीत कार है, मन्नादा है, और रहम जो गान बना गेरे रहे, बहुत सारे गाने है, तो मैं बाचित करूँ और थोड़े सूर नहीं लगेंगे, प्लीस कर प्या माफ कर देना, क्योंकि बात करना और गाना दो अलग चीज हो जाते हैं, दो अलग पैस लगते हैं, तक तक बटन लगते हैं, सो बट स्टिल मैं कोशिश करूँगा सूर में रहने की, अनाज बहुत रियाज हुआ है, तो थोड़ा सा एक जूशन भी है, So, yes, there are songs in Darbari 2. जनक जनक तोरी बाजे बायलिया, प्रीत के गीत तुड़ाए बायलिया, जनक जनक तोरी बाजे बायलिया, आं दिल जलता है, तो जलने दे, आंसू न बहा परियाद न कर दिल जलता है, तो जलने दे तू परदा नशी का आशिक है, यूना में वफा परबाद न कर दिल जलता है, दा नी रे जाद नी बामा बादनीजा दिल जलता है, तो जलता है, आंसु परदा नी एदे तू आख में तन बदन जल गया, प्यार की आग में अंगा मां है क्यों बर्पा थोड़ी सी जो पीली है अंगा मां है क्यों बर्पा थोड़ी सी जो पीली है टाका तो नहीं डाला चोरी तो नहीं की है अंगा मां है क्यों बर्पा थोड़ी सी जो पीली अंगा मां है क्यों बर्पा तुनिया के रखवाले सुन दर्द भरे मेरे नाले आस निरास के दो रंगों से दुनिया तूने सजाई और कितने सारे गाना है तूटे हुए ये स्वर वही है राग नहीं है तूटे हुए खाबो ने हमको ये सिखाया है दिल ने दिल ने जिसे पाया था आंखों ने गवाया है तूटे हुए खाबो ने तूटे है अब दुए एक ही राग पर पहुचा हूँ तूरा मन दर्पन कहलाए तूरा मन दर्पन कहलाए बर्बुरे सारे कर्मों को देखे और दिखाए तोरा मर्वन कहलाए Thank you. और कितने गाने हैं? कितने ट्राच सूँआ बेद रहnantा प्रेष सहना है यह लागी बडिट्र आली लागी टिखना कर्मों कि रषब है आली नहींती तरहें प्रेषकेंश कि दने खेंई कि यह अन्-दै तरहें मेरे सपने अब एक रंग है, दो जहां भी ले जाए राहे, हम संग है यह रा गारा जीवन में पिया, तेरा साथ रहे जीवन में पिया, तेरा साथ रहे आथों में तेरे मेरा हाथ रहे बात ये इतनी अच्छी है जैसे कि दनी सारे गामा गामारे गरे सा इतना अंदाजा आ जाता है फिर आपको राग के बारे में अभ्यास करना है पर मन में ये सारे गाने अलड़ी प्रोग्राम्ड है जो हम गाते हैं और उनके ख्याल आए तो आकर चले गए उनके ख्याल आए तो आते चले गए अगुबधि रागव राजा राम बदी दवावन सीता राम इश्वर अल्ला ते रो नाम सबको सन्मति दे भगवान अभी ये स्वर अलग लग जाते हैं इश्वर अल्ला ते रो नाम सबको सन्मति दे भगवान अगुबधि रागव राजा राम बदी दवावन जीता राम दनी जारे का मल मर दर जार बहुत सारे गाने हैं मतलब कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया कभी खुद पे कभी हालात पे रोना आया और एक बहुत अच्छा राग है अच्छा राग के सारे गाने लाइन सुमें राग के साथ ले रहा हूं गौर मल हार है ये राग सजा देते हैं कैसे नादार थे शोलों को हवा देते हैं कैसे नादार बहुत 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 राग है ये और एक गाना है गुजरी तोड़ी वतन पे जो फिदा होगा हमर बुना जावाँ हर दर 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 डिपर दर दर rich God बहुत सारे गाने है और एक गाना है पर वो इतना पॉपिलर नहीं है लेक्स गोफर एक हैमन्तराग है तुम बिन जीवन कैसा जीवन फूल खिले तो दिल मुर जाएं फूल खिले तो दिल मुर जाएं तुम बिन जीवन इसका अंतरा अलग राग में है बेसिकल ये हमन्तराग है ये जैजैवांती राग है और जातो से नहीं बोलूं कनेया राह चलत पकडी मुरी बईया पकडी मुरी बईया जातो से नहीं बोलूं कनेया जातो से नहीं बोलूं कनेया ये साउथ में भी है नौर्थ में भी है ये एक बहुत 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 राग है जिसमें मदन जी के गाने है तेरी आंकों के सिवान निया में रखा क्या है ये उटे सुबह चले ये जुके शाम धले मेरा जीना मेरा मरना इनी पलकों के तने तेरी आंकों के सिवा धुनिया में रखा क्या है ये है राग जिन जोटी इसके हर शाम तनहाई की है आएगी मन्जिल कैसे जो मुझे ने फिर से बुला दे होई तारा न रहा कोई हम्डं न रहा कोई सहारा न रहा हम किसी के न रहे कोई हमारा न रहा इसका आंत्रा बहुत क्लोज है अपर है पर में गाउन की हाए उस पारतो आसों की दगर तोकरे खा रही हर कदम पर जगर तोकरे खा रही हर कदम पर नजर ये मुझे ने इतना फिल करके गाना तिस इस अमेजिग तो अबसे बहुत सारे गाना है इसमें तुम मुझे यू बूला न पाहोगे जब कभी भी सुनोगे गीत मेरे संग संग तुम भी गुन गुना होगे हां तुम मुझे यू ओट सारे गाने है? और है यहां बीच में एक फरमाई से बहुत अच्छी जी आपकी आँखों में कुछ महके हुए से राज है आपसे भी खुब सूरत आपके आपके आँखों में कुछ महके हुए से राज है आपसे भी खुब सूरत आपके अंदाज है आपके आँखों अच्छ बहुत क्या पहतरीन गया लता जी किशोरता ने ओमाई गॉड सॉंग्स अर नॉट बेज़ अन रागास कोई जरूरी नहीं पर वहां फील और स्क्रीन पे जो एक्टर है उनकी उनकी प्रेजन्स को निखारना है यह बहुत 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 निभाया है जो पहले के जितने भी प्लेबैक सिंगर्स है आज भी कर रहे हैं कोई कंट्रावर्सी में नहीं पढ़ना चाहता हूं ओके एक केदार राग है बहुत फेमस है तो मैं उसकी कुछ आप यूही अगर हूं से मिलते रहे देखी एक दिन प्यार हो जाएगा ऐसी वादें न करो हसी जादू कर मेरा दिल तेरी आंकों में हो जाएगा आप यूही अगर हूं से मिलते रहे सामारे पामाबदा निरा पामाबदा मारे पल्डो पल का साथ हमारा पल्डो पल के याराने है तौचु जवानीने ये गाने से वो गाना बनाता था पुर्शोदम भाही जी और एम सॉरी फॉर माइ और एक मेरा फेवरिट राग का गाना है पर ये साथ लेटर ओ ये सिल्सिला में कल पर्सो भी जारी रख सकता हूं क्योंकि आज बहुत रियाज हुआ है और उसकी बात फिर में अभी गा रहा हूं सॉ इकात गाना ले लेता हूं सॉ है एक करना करना नहीं सहिए जीवन से भरी तेरी आंके मजबूर करें जीने के लिए सागर्वी तरस ते रहते हैं तेरे रूप का रस पीने के लिए जीने के लिए जीवन से भरी तेरी आंके बहुत बढ़िया बहुत भेतरी ना गया ना जीया लागे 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 ना आनही मेदाऊने, सुनेन नही मेनाऊ आवतनाई नियाने, सुनेर बहुत बेधरियम कानùaan उनको ये शिकायत है कि हम कुछ नहीं कहते कुछ नहीं कहते अपनी तो अपनी तो ये आदत है कि हम कुछ नहीं कहते कुछ नहीं कहते उनको ये शिकायत है कुछ कहने से तुफान उठा लेती है दुनिया उठा लेती है दुनिया अब इस पे कयामत है कि हम कुछ नहीं कहते कुछ नहीं कहते उनको ये शिकायत है तेंक यू इतने बड़िया बड़िया राग है शायद हमें ये राग सीखने को नहीं मिलते थे अगर फिल्मों के अंदर ये राग नहीं होते थे तो येस एक लास्ट राग लेंके मैं खतम कर वा कोई एक फर्माइश देख लेता हूँ अगर कर दिया है जए ये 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 ये-ये याद प्या की आए याद प्या की आए याद प्या की आए ये इतने लोगों ने ऐसे गाया है कि मैं कीबोर्ट बेर हूँ माफ कीजिएगा ये दुख सहा ना जाए आए राम याद प्या की आए बेरी को या लिया कुकु सुनाए ये दुख भी दो जाए याद प्या की आए है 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 याद प्या की आए है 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 हुआ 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 है एक मारवा में गाना लेता हूँ और खतम करता हूँ दिल नहीं होता है छोड़ने को पर साथी दे मारवा पर आदारित है बूल ना जाना मेरा प्यार मेरी वफाका है मेरे हम नम कर लेना एक बार साथी रे मूल ना जाना मेरा प्यार साथी रे मूल जाना मेरा प्यार साथी रे मूल जाना मेरा प्यार बॉलीवूड गविविविग अस सो मेनी सांग्स अभी मैने सिर्फ टीप अप दीप अब दीप मेरे ठीन सो चार्सो गाने वरकाउट किया प्लीज डू लेट मे नो की मैं इस कंसेप्ट पे आगे काम कर रहा हूं और इस concept के उबर बुरा एक show करना हूँ that is all on music and mental health so ये तो एक बात हुई कि Bollywood, शास्त्रीय रागा और उसके साथ एक तगड़ा script बना रहा हूँ and that is the mental health aspect of जो मैंने इतने साल में अपना counselling या जो भी voluntarily किया है suicide prevention और इनको सब मिला के कौन से रागा से हमको किस तरह से फाइदा होगा वो सारे बहुत सारे circulate हो रहे हैं but then this will be a completely authentic because Janvi is now a counselling psychologist so I am very happy to share that Janvi and me are combining वो अपनी psychology, counselling psychology उसके authentic sites पे जाके research कर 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 के we are making a show that has a compact और बहुत जल्द मैं आ रहा हूँ in fact मैं पूरी तयारी के साथ ही इस show को बैंक करना चाहता था but then ये कोरोना के होज़े से मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं आप तक ही रागा ये गीत पहुचाओ और आपके मन को सुकून पहुचे आपके आत्मा को तसली पहुचे दिल को तसली पहुचे तो उस वज़े से मैंने अपने concept को अभी ही पुब्लिश कर दिया है and this will be complete with the copyright and वो सब सारी चीजों को मिला के हम ये करने बाले हैं definitely उसको रजिस्टर करना वगेरा तो it's all about music and mental health so yes okay गर्जद बर्जद सावन आयो रे दायो रसमझे हमरे विचडे बदम वा सकी का गरू हा गर्जद बर्जद सावन thank you my वो बीच में I can't take that medicine चुमेर पास है वो because I am having another experiment okay तू है मेरा प्रेम दिलता थोड़ा सकल में okay उजवल जी आहाँ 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 पुछो ना कैसे मैने रैन विताई पुछो ना कैसे मैने रैन विताई एक पल जैसे एक जुग बीता एक पल जैसे एक जुग बीता जुग बीते मुहनेद ना आई मेरी वेणा तुम बिन रोए सजना सजना मेरी वेणा तुम बिन रोए बहुत दिन की बात गा रहे है थोड़ा सा आउट ओफ मेमरी हो रहा उसी लिए गा रहे है सोना वरस की बाली उमर को सलाम प्यार तेरी पहली नजर को सलाम सलाम प्यार तेरी पहली नजर को सलाम दुनिया के सब से पहले जिसने दिल दिया सुर्क राके बाहर गर से निकलने वाले रस्ते का शुक्रिया नीमत पहुचने वाली रगर को सलाम प्यार तेरी पहली नजर को सलाम सलाम मैं प्यार तेरी तैंक यू इतनी सारी फर्माईशों के लिए तस्वीर तेरी दिल से जिस दिल से उत्तारी है फिर तुझे शंग लेके नए नए नंग लेके सपनों की मैं फिल्मे ये गाने तुरंद गाने डिफिकल्ट है क्योंकि कभी गाते नहीं सिंगर तो है नहीं बर देन सूर नहीं लगे तो फिसल जाएगा कभी एक मुझे गाना मेरा फेवरिट है बहारों ने मेरा चमन उटकर किसी ने चलो दुश्मनी की बगर किसे दोस्ती नाम क्यों दे दिया बहारों ने मेरा चमन उटकर क्या कंपोजिशन है वाँ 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 मैं समझा यही ऐ मेरे हम नशी सजाए मिली है मुझे किस लिए सजाए मिली है मुझे किस लिए किसा की ने लब से मेरे जीन कर किसी ही और को जान कुं दे दिया कभी इश्ग में रकीबों को कासित बनाते नहीं रकीबों को कासित बनाते नहीं आनकों में जन्दे फिरते रोज मिले पिया वाँ बाईया की चैया के मिलते नहीं कभी जाबरे दुख्ये मिलन गाले के काहा करूं का जहूं रे आकों में चल दे फिरते रोज मिले पिया वाँ रे पाकर भी नहीं उनकों में पाती माईरी आ माईरी मकाजे कहूं की अपने जिया की माईरी जी माईरी इनाने दे तेंक यू तेंक यू काफी लंबा लाइव हो गया है में भी कल और कुछ गाने राग बेज लेकर आऊंगा और प्लीज डू लेक्मी नो यह कंसेप्ट आपको कैसा लगा मैं इसके ओपर शोज प्लाइन कर रहा हूं मुकेश जी मेरे ओनलाइन क्लासीज है वो इंडिया के फर्स्ट फ्री क्लासीज है जिसके अंदर ओनलाइन सिखाया जाता है जिसका नाम है और इंडिया कीबोर्डिस्ट सिंगर्स और मुजिशन्स कोई भी गाने वाला हो बजाने वाला हो वाइलीन गिटार सब आके सीखते हैं और देरा आठ ड़स एड्मीन है और उसमें से 24x7 यह ग्रूप पुरी दुनिया में चलता है सारे मुलकों से लोग जुड़े हुए सारे देशों से जुड़े हुए हैं यहां गुड इनिंग गुड इनिंग एवरीबड़ी ओके मेरा फेवरिट गाना आप बता रहे हूं दीनेश भाई यह दिल लगी यह शोकियां सनाम की यही तो बात हो रही है काम की कोई तो बुढ के देख लेगा इस तरह कोई नजर तो होगी मेरे नाम की को करता चला हूं मैं गली गली बहर की बस एक चाहँ सुल्फ की बस एक निगाह प्यार की करता चला हूं मैं यह हार्मानी के चक्कर में ना कई बार कीवोर्ड प्लेयर के सूफ निकल जाते हैं जितनी पढ़ पाया मैंने पढ़ ली है विश पतेल थैंक यू एकदम मजा माया अमिद पतेल कैम चो अमिद भाई I am discussing the concept but yes I am getting feedbacks thank you Muhammad bhai thank you thank you yeah Seema ji definitely or Seema ji in fact मेरा जो लगनी है जो मैं सिखाता हूं तो एक्चुली थार्ट ही है वो जैसे सारे गम बदनी सानी दपमाग बगरेजा बुरबुर से सूर्य उगा फैला उजिया राए ना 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 सूर नहीं लेगा अभी गवद भगरे नी दपमाग अभी मैं गवद कोमल का स्केल होता हूं पर बेजिकली ये राग किरवान आम इम सॉरी राग पढदीप है में घाचाए आधेराग बरना बन गई निंदिया बता दे मैं क्या करूं में घाचाए आधेराग अभी आधेराग ये पढदीप नहीं है तो मेरा जो लर्निंग है वो लोग समझ नहीं पाते हैं लोग पर बेजिकली इस अल बेज़ आधेराग लोगा क्योंकि आज बहुत रियाज है और उसके बाद ये ले लिया है है तो यस गुड़ बाई और ये लिए लिए पर इसके लिए ना ऑर्गिनाइजर मिलने मुश्किल है क्योंकि रागा बेज अफकोर्स इस तरह की गाने होते हैं बट दिज इस मौर ऑन दी जिसको बते ना फैक्ट बेज हैं कि आपका नाद ब्रह्म और निर्वान ऐसी बात होगा हाव इट वर्क साइकोलोजिकली कैसे असर करता है एंकरिंग कैसे कर सकते हो अपर रिग्रेशन थेरपी कैसे कर सकते हो उस सारे बहुत सारे थाउजंस ओफ आइडिया से उसको मिला के एक स्क्रिप्ट बनाया है So I need a very classy audience for that Aslam Khan, कैसे हैं आप और बात करते हैं live के बाद Most welcome And Aslam bhai हमारे बहुत बढ़िया sound engineer है और बहुत पुराने दोस्त हैं 1984 से And our примерно all the songs aslam bhai चे ने record किये और बहुत सारी कंपठियों के लिए samples ही बनाते हैं पर आम नहीं बता सकते पर, yes so good, it's a nice platform where we can meet all friends it seems forum shop भी मुझे दिख रहे हैं और बहुत सारे दोस्त from all over the world असलम खान के लिए कुछ गाना गाना चाहिए मुझे असलम कुछ गिटार सुनादा हूं आपको okay मैं गिटार नहीं सुनाना चाहता हूं को यह काज गाना आपको आपका फेवरिट असलम ने बहुत क्लासिकल यह भी रिकॉर्ड किया है yes thank you forum yes yes नहीं मैं इसके उपर बहुत ही in-depth काम कर रहा हूं यह ग्रंथ तयार कर रहा हूं पूरा और इसके अंदर कॉंसे रागास से क्या how do we get it हमें शांती कैसे मिले हमारे अंदर distortions हैं बहुत सारे biases है preoccupations है तो उन psychology and music को पूरा ऐसे से मिला के एक मख़न तयार कर रहा हूं इसको मुझे तकरीबन तीन चार महीने लगे हैं इसके उपर लिखा वजय से ओम लगाते हैं तो थोड़ी सी तकलीफ हो जाती है और हम बाबा तो बनने ही सकते हैं क्योंकि हम तो musician है so what we can do is we can work for the society और यह professional level पे होगा क्योंकि काफी सारा charity work हो गया है मेरे जीवन में मुझे professional काम भी करना पड़ेगा so yes Aslam आपके लिए गाना है आज मैं वाइदावे पंकज भाई के कुछ गाने गा रहा था okay मैं वही सुना था पंकज भाई के I D 2 I deserve to be happy यह मेरा हक है कि मैं खुश रहूं यह मेरा हक बनता है कभी हम ध्यान नहीं देते हैं मेरा भी हक बनता है मरने का नहीं खाओ अगर डर है तो इतना निकले ना मेरी लाश कहीं आपके घर से निकले ना मेरी लाश कहीं आपके घर से बरसे भी कुछ ऐसे के खुशी देखके तरसे गम की जो घटा आए तो पिर जोंके बरसे पायाम में मन्जूर नहीं दूबना अलजूं पायाम में मन्जूर नहीं दूबना अलजूं अच्छा है गुजर जाए ये पानी मेरे सर से अच्छा है गुजर जाए ये पानी मेरे सर से बरसे भी कुछ ऐसे के खुश देख के तरसे गम की जो घटा आए तो फिर जोंके बरसे जील में जील में जाद नजर आए थी हसरत उसकी कब से आँखों में लिये बैठा हूं सूरत उसकी जील में जाद नजर आए थी हसरत उसकी एक दिन मेरे किनारों में सिमट जाएगी एक दिन मेरे किनारों में सिमट जाएगी ठेहरे पारी की ये खामोश महुबत उसकी जील में जाद नजर आए थी हसरत उसकी की Thank you So many people are joining us Hi Aves, Hi Paresh अनिकेज जी वेलकम, तियाशा जी वेलकम, इकबाल भाई वेलकम, वाव, शैली जी वेलकम, यस, खुश मंगल है सब, इम्मुनुटी का बहुत कनेक्शन है, काफी लोग मैंने देखा कि दर से जैसे अभी अनुकों खेर जी का मैंने पोस्ट देखा, so people are now fearful about the concept, but yes Aslam, कोई ग और आहिस्ता कीजिए बातें, धड़कने कोई सुन रहा होगा By the way, I heard Pankajudaši के गाने बहुत सुनता था, तोड़ना तूटे हुए दिल का बुरा होता है यह इस तरह की बहुत सारी गजले और I really love Pankajudaši गजले ओहो मतलब जैसे अभी दुख दुख का एक सब था, अपना हो या बेगाना, एक वो भी था जमाना, एक ये भी है जमाना वो इतना अच्छा लिखा हुआ है राजेश आईयर जी ने, राजेश आईयर जी ने पंकजी के शो में बहुत मज़ा था इस तरह के गाने जो है फिर और बहुत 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 ऐसे गाने अमर भाई ने इतना अच्छा एरेंज किये हैं करी मिए जी आमार भाई वाई इस मुलकी सर और अमेज इन अच्छī नचीफ होते हैं ये बहुत अच्छी ख़एटियेश वो बड़े खुशनसीब होते हैं। वो बड़े खुशनसीब होते हैं।